Welcome to my channel everyone, my name is Manju और you are watching Easy Free Education. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज मैं आपके लिए लेसन नंबर नाइन लेकर आई हूँ। इसमें आपको can and can't का यूज़ करना है। बेसिकली इस लेसन का नाम ही है can and can't. Alright, so video को शुरू करते हैं दोस्तों। हाँ, पॉइंट ए में दोस्तों मूवी, आपको एक मूवी दिखाई जाएगी एफ ई के द्वारा। ऑलराइट, और बेसिकली आप मेरा इंटरफेस देख सकते हैं। तो आपको एक मूवी दिखाई जाएगी, मूवी का जो प्रेडिक्शन है आपको यहाँ पे लिखना है। प्रेडिक्शन का मीनिंग किसी को नहीं पता। प्रेडिक्शन मीन कुछ भविष्य के लिए सोचना, कुछ भविष्य के लिए सोचना, भविष्य में आने वाली चीज़ों के लिए सोचना। तो मूवी में जो आगे होने वाला है बेसिकली आपको पॉइंट ये जो टू लिखा है यहाँ पे राइट डाउन करना है, ठीक है। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। और अगर आपने मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और क्लिक the bell icon, जिससे कि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए बी पार्ट को शुरू करते हैं। बी पार्ट में क्या है दोस्तों, आपको इंटरफेस दिख रहा होगा, पोलाइट वर्ड्स एंड फ्रेजेस। तो दोस्तों देखिए वर्ड्स एंड फ्रेजेस और यूज़ कैसे करना है और फॉर एग्जाम्पल दे रखा है। तो ये आप देख रहे हैं, प्लीज़ प्लीज़ when asking और रिक्वेस्टिंग, प्लीज़ का यूज़ तब होता है, प्लीज़ हेल्प मी। तो एग्जाम्पल दे रखा है। बेसिकली आपको ये रीड करना है। Thank you का यूज़ कब होता है वो भी दे रखा है। ये तो बहुत ईजी ईजी सेंटेंस है, आप समझ ही जाओगे, फिर भी मैं आपको रिवाइज करा देती हूँ। Thank you का यूज़ कब होता है, जब कोई आपकी हेल्प करता है या आपको कोई गिफ्ट मिलता है तब आप उसको thanks बोलते हो, तब आप उसका यूज़ करते हो। You are welcome, you are welcome basically कोई आपको thanks बोलता है <coughs> सॉरी, <coughs> उसके बदले में आप उसको you are welcome बोलते हैं बोलते हो sorry. Sorry pardon me when I make a mistake, sneeze, blow my nose and cough. हाँ, सो पैडन मी, सॉरी का यूज़ होता है बेसिकली। जैसे मैंने अभी आपको सॉरी बोला, हाँ ओके, तो ऐसे ही आपको इनका यूज़ करना है। Excuse me, excuse me when I need to get someone attention, जब मुझे किसी का अटेंशन पाना है तब मुझे इसका यूज़ करना है। Excuse me, I want to say something. Alright, ये तो बहुत ईजी है दोस्तों, आप समझ ही गए होंगे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों।
पॉइंट बी, इसमें भी पॉइंट बी है। सो can, can't, ये जो आपको एक कार्टून दिख रहा है दोस्तों, ये इस, इसमें I, you, he, she, it का यूज़ है। तो बेसिकली आपको ये एग्जाम्पल दिखाया गया है। ऑलराइट, तो मैं आपको ये बोल के ही दिखा देती हूँ। Can not का शॉर्ट फॉर्म होता है can't. Alright, can you help me? Yes of course. Can you keep me company? Certainly. Can you wait a minute? Sorry I can't. तो बेसिकली देखो कैन का यूज़ हुआ है। ऑलराइट, इधर भी कैन का यूज़ हुआ है दोस्तों, और इधर भी कैन और कांट का भी यूज़ है, सॉरी I can't. सो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आ, दोस्तों अब सी पॉइंट पर आते हैं। तो बेसिकली हमने जो अभी अभी आपको मैंने पढ़ के दिखाया, जो कार्टून में जो लिखा तो वो सारा पढ़ के दिखाया। बेसिकली वैसे हमें यहाँ पे सेंटेंसेस बनाने हैं और राइट डाउन करना है। तो पॉइंट सी में देखिए I, you, he, she, it, can, can't का हमें यूज़ करना है। ऑलराइट, तो दोस्तों मैं आपको, आप अपने तरीके से भरिएगा सेंटेंसेस और मैं आपको बोल के बता देती हूँ मैंने कैसे भरे थे। तो कैन में जो फर्स्ट आ रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे आए मैंने I can, I can make my family happy, I can wake up early in the morning, I can read the book. तो फर्स्ट में आगे दोस्तों मैंने ऐसे करा। ऑलराइट, अब I can't, I can't मैं जो नहीं कर सकती हूँ, तो मैंने उसमें क्या लिखा था दोस्तों, मैं बोल के बताती हूँ। I can't make cookies, I can't walk fast, I can't find my pen. तो बेसिकली मैंने यहाँ पे ये राइट डाउन करा था। अब बेसिकली अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। My partner can, आपका पार्टनर क्या कर सकता है, तो उसने क्या लिखा था दोस्तों, तो मैं वो बोल के दिखाती हूँ। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया she, he, kit, it का यूज़ होगा, तो बेसिकली थर्ड पर्सन में, सेकंड पर्सन में वही आएगा। तो मैं इसको लिख के दिखाती हूँ, बोल के दिखाती हूँ, सॉरी। ऑलराइट, हाँ, she can learn English, she can study Hindi, she can come in F A early. Alright दोस्तों, अब आ जाता है my partner can't, तो मेरा पार्टनर क्या नहीं कर सकता है, तो अब मैं वो बोल के बताऊंगी वो क्या उसने लिखा था उस समय। She can't talk Hindi, she can't go there, she can't eat ice cream. Alright दोस्तों, तो मैंने इस तरह से सेंटेंस लिखे थे और मेरे पार्टनर ने इस तरह से लिखे थे। तो एफ ई में जो आपका पार्टनर होगा बेसिकली वो यहाँ राइट डाउन करेगा सेकंड पे, या आप भी वो जो बोलता है वो आप राइट डाउन कर सकते हो। ऑलराइट, तो जब भी आप एफ ई में हो तो आप ऐसे इसका इस सेंटेंस को बना सकते हो और राइट डाउन कर सकते हो अपने वर्ड में। मैंने तो इस तरह से लिखा था। अब चलिए आगे बढ़ते दोस्तों पॉइंट डी पे। तो बेसिकली इसमें क्या है, make sentence which are true for you और your partner. तो ए पार्ट में आता है स्पीक इंग्लिश। सो मैंने क्या लिखा था मैं आपको बोल के बताती हूँ। तो हाँ, I can speak English. Alright, <clears throat> तो बेसिकली मैं इंग्लिश बोल सकती हूँ, तो मैंने वो लिखा था। आ, आ रहा है बी पॉइंट बी में drive a car. So I can't I can't drive a car. Alright, swim, I can't swim. So basically मैंने लिखा था I can't swim. I play tennis, so I can I can play tennis, तो मैं खेल सकती थी, तो मैंने वो राइट डाउन करा था। बेसिकली आपको आपकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे लिखनी है, क्या आप कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो, तो आप यहाँ पे वो राइट डाउन करिएगा। ऑलराइट, मैं फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।